नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं News4Nation। जब से bihar में डीजीपी की कमान rs bharathi को मिली है, तब से लगातार bihar में अपराधियों पे नकेल कसी जा रही है। वहीं आपको बताते चलें कि bihar का एक बड़ा कु/ख्यात अपराधी जो है वो कोलकाता से पकड़ा गया है। जी हां, दरअसल आपको बताते चलें कि STF की जो टीम है इसे कोलकाता से पकड़ी है और इसके पास जो हजारों करोड़ों रुपए का जो बंडल मिला है, जिसे देखकर STF की जो टीम है वो भी दंग रह गई। मधुबनी के कु/ख्यात अपराधी रोहित यादव को STF ने कोलकाता से गिरफ्तार किए कर लिया है। इस कु/ख्यात की तलाश पिछले कई महीनों से चल रही थी। रोहित यादव पर पचास हजार रुपए का इनाम था। कोलकाता में जब छापेमारी कर इसे पकड़ा गया तो दस लाख रुपए कैश भी बरामद किए गए। इसके साथ इसका एक मोबाइल भी जब्त किया गया है। STF के अनुसार इसके पास से बरामद कैश मधुबनी के लोगों से रंगदारी के रूप में वसूले गए थे। पकड़े जाने के बाद इसे मधुबनी जिले की पुलिस को सौंप दिया गया है। पूछताछ और आगे की कार्रवाई पुलिस कर रही है। गिरफ्तार अपराधी रोहित यादव मधुबनी जिले के राजनगर के रोटी मोहनपुर गांव का रहने वाला है। अपने सहयोगी के साथ मिलकर इसने 18 जनवरी को मधुबनी के ही पडौल के मोहनपुर गांव के रहने वाले दीपक कुमार की गोली मारकर हत्या कर दी थी। इस वारदात के बाद से वे लगातार फरार चल रहा था। इस वारदात के पहले से भी वो फरार ही रह रहा था। वो पुलिस के गिरफ्त से बचकर रहने के लिए सातिराना प्लान बनाता था। एक जगह पर बैठकर ही अपने इलाके को कंट्रोल करता था। जमीन विवाद में इसने दीपक की हत्या की थी। वैसे जमीन का धंधा करने वालों से रंगदारी मांगना इस कु/ख्यात का मुख्य पेशा है। लूट की कई वारदातों को भी इसने अंजाम दे चुका है। मधुबनी जिले के अलग-अलग थानों में हत्या, लूट, डकैती और रंगदारी के कई केस इस कु/ख्यात पर दर्ज हैं। आपराधिक वारदाताओं को अंजाम देते हुए इसने पूरे इलाके में अपना आतंक बना रखा है। गिरफ्तारी से बचने के लिए इसने कई बार पुलिस को झांसा भी दिया। कभी झारखंड तो कभी वेस्ट बंगाल तो कभी अपने ठिकाने ये अलग-अलग बदलते रहता था। इस बार इसे कोलकाता के तोपसिया थाना इलाके में अपना ठिकाना बना रखा था। bihar का ये कु/ख्यात रोहित यादव जो है वो अभी कोलकाता में मौजूद था, जहां STF की टीम ने इसे पकड़ लिया है। आपको बताते चलें कि इसका जो काम था वो सभी लोगों से रंगदारी करके पैसे वसूलने का काम था, जहां इसके ऊपर एक हत्या का भी आरोप था। लगातार bihar की जो पुलिस है इसे ढूंढने के लिए हर एक प्रयास में लगी हुई थी, लेकिन ये जो है अपना अड्डा लगातार बदलते रहता था। कभी रांची तो कभी वेस्ट बंगाल तो कभी कहीं जाकर ये अपने इलाके का कंट्रोल वहीं से करता था। लेकिन, लेकिन इस बार वो कोलकाता पहुंचा और कोलकाता पहुंचने के बाद STF की टीम को जब मालूम चला कि ये यहाँ पर मौजूद है तो वहां पर जाकर इसे पकड़ लिया गया, जिसके बाद इसे मधुबनी जिले में लाकर दे दिया गया है। वहीं आपको बताते चलें कि इसके ऊपर रंगदारी वसूल वसूलने के साथ साथ हत्या के भी कई आरोप शामिल हैं। फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही और भी न्यूज और अपडेट के लिए देखते रहें News4Nation.